नमस्ते फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो मानसून गार्डन बहुत ही हरा भरा होता है, चारों तरफ़ हरियाली छा जाती है। तो Winter Garden की तैयारी मानसून गार्डन में करते हैं, तब जाके हमारे Winter Garden में ढेर सारे फ्लावर खिलेंगे, वो भी फ्री में। तो नर्सरी से अगर छोटे पौधे लाते हैं तो उसको भी उतना ही केयर करना पड़ता है जितना कि cutting से हम तैयार पौधे करते हैं, तो उसको भी उतना ही केयर करना पड़ता है। खाद पानी देते हैं तो हमारे पौधे में flowers खिलते हैं और पौधे तैयार होते हैं। तो इस समय मानसून गार्डन में आप जुलाई से लेकर अगस्त तक cutting से ढेर सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। तो विंटर का सबसे बेहतरीन फ्लावर जो है गुलदाउदी और गेंदे का फ्लावर, जो पूरा Winter Garden को बहुत सी खूबसूरत बनाता है, तो उसकी cutting अभी ज़रूर लगाए। तो इसे एक पौधे से ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। इसको पिंचिंग करके इतने सारे इसके cutting निकलेंगे कि पूरा Winter Garden आपका फूलों से भर जाएगा। तो ये देख रहे हैं गुलदाउदी के मैंने पौधे रखे हैं, तो ये अगले साल का पौधा है। तो एक साल एक बार Winter Garden में ये पौधा ऐड करते हैं तो सालों भर आपके गार्डन में रहता है। और इस समय इसके cutting लगाएँगे तो चार से पाँच इंच का cutting इसके ले लेंगे और उसको देख रहे हैं, इसको ऊपर के पत्ते छोड़ के नीचे के सारे पत्ते को हटा देंगे। तो जो cutting लेंगे तो उसमें दो तीन ऊपर के पत्ते छोड़ के नीचे के सारे पत्ते हटा देंगे ताकि cutting एक्स्ट्रा एनर्जी नहीं ले। तो ये सारे पत्ते को आप जब बड़े गमले भरेंगे तो उसमें भी मिट्टी के नीचे दबा सकते हैं, इससे गमले का वेट हल्का होगा। तो रूटिंग हार्मोन के लिए एलोवेरा जेल ले सकते हैं या हल्दी पाउडर ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा के पत्ते लाए हैं। तो जिस मिट्टी में cutting लगाएँगे तो उसको बहुत ही हल्की मिट्टी में cutting लगाए, तो इसलिए इसमें बालू की रेत मिला लिए हैं। तो सिर्फ बालू की रेत में भी cutting बहुत अच्छे चल जाती है या नॉर्मल गार्डन सॉइल में भी cutting चल जाती है। तो दोनों को फिफ्टी फिफ्टी करके मिला लिए हैं। तो मिला के इस तरह गमले को भरेंगे। तो अगर बालू की रेत नहीं हो तो हल्की कोकोपीट भी मिला सकते हैं। तो मिट्टी हल्की होना चाहिए, बहुत हार्ड मिट्टी रहेंगे तो नीचे जड़ नहीं फैल पाती है। तो मिट्टी को चेक कर ले, थोड़ा धूप दिखा ले ताकि मिट्टी में कोई फंगस नहीं हो। अगर फंगस लगा होगा तो भी हमारी मिट्टी ख़राब हो होने के वजह से भी cutting नहीं चलते हैं। तो cutting लगाने के लिए जो भी एलोवेरा के जो पत्ते लिए हैं तो उसको ऊपर से काट दिए हैं और इसमें नीचे रूटिंग हार्मोन के लिए नीचे लगा के फिर हर cutting को लगा देंगे। तो इस समय हमारे सभी cutting लग जाती है। तो नीचे देख रहे हैं होल करके एक एक करके cutting लगाएँगे। तो मिट्टी को अच्छे से दबा देंगे ताकि एयर नहीं ले पाए। अगर एयर ले लेंगे तो हमारे cutting नहीं भी चलेंगे, ख़राब हो जाएँगे। तो cutting हमेशा ही चल जाती है। अगर cutting लगाने के बाद बहुत तेज़ धूप में छोड़ देते हैं या बहुत ज़्यादा बारिश में छोड़ देते हैं तो ही हमारे cutting ख़राब होती है। तो इसको लगा के शेड एरिया में रख देंगे तो दस से पंद्रह दिन में इसके cutting लग जाती है। पर कई बार होते हैं कि बहुत मौसम ख़राब होने की वजह से भी हमारे cutting ख़राब हो जाते हैं। इसलिए आप एक cutting कभी भी नहीं लगाएं। जब भी cutting लगाएं तो सात आठ cutting लगाएं, तो उसमें अगर एक दो ख़राब होंगे तो कुछ cutting तो ज़रूर चलेंगे।
तो इस टाइम इसके सभी कटिंग चल जाते हैं। बस कटिंग लगाने के बाद इस बात का ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा बारिश के पानी में भी इसको भीगने नहीं दे। हल्की फुल्की बारिश होती है तो ठीक है, और ना ही काफ़ी तेज़ धूप में इसको छोड़ेंगे, शेड एरिया में उठा के रखेंगे तो हमारे कटिंग चल जाएंगी। तो इस तरह हम हर 10 से 15 दिन बाद इसके एक एक गमला करके कटिंग तैयारी करेंगे। चाहे तो आप कई सारे गमले में भी कटिंग लगा सकते हैं। तो 10 से 15 दिन के गैप करके लगाएंगे तो हमारे Winter Garden में काफ़ी दिन तक इसके फ्लावर खिलते रहेंगे। तो पानी का भी इसमें ध्यान रखें, ना ओवर वाटरिंग करें ना कम पानी दें। बस ऊपर से छिड़क के पानी इस तरह देंगे। जब मिट्टी ऊपर से सूखी लगे तो थोड़ी थोड़ी हल्की से पानी छिड़क देंगे और नीम ऑयल का स्प्रे करते रहेंगे 10 से 15 दिन में, ताकि इसमें कोई मिली बग्स का अटैक नहीं हो। तो इस तरह गेंदे के भी कटिंग लगा सकते हैं। तो देख रहे हैं मैंने कई सारे गमले में कटिंग लगा के रखे हैं। तो खाली वेस्ट बोतल हो तो उसमें भी लगा सकते हैं, या कोई मिठाई के डब्बे पड़े हैं उसमें भी लगा सकते हैं। तो इस तरह के गेंदे के भी कटिंग लगा सकते हैं। तो गेंदे के कटिंग लगाने के लिए सिर्फ बालू का रेत इस्तेमाल करें और इसमें बिना रूटिंग हार्मोन के ही 4 से 5 दिन में ही गेंदे के कटिंग लग जाती है। तो इस टाइम एक गेंदे के पौधे से कई सारे गेंदे के पौधे तैयार कर सकते हैं। तो ये मेरा देख रहे हैं 10 दिन पहले लगाया है, तो इसमें अभी नीचे जड़ निकल गई है। तो देख रहे हैं कितने छोटे-छोटे कटिंग है, लेकिन सभी में जड़ निकल गए हैं। तो एक मैं आपको उखाड़ के दिखाती हूँ, देख सकते हैं इसमें कितने अच्छे से जड़ हो गए हैं। तो इसको भी रिपोर्ट कर सकते हैं। तो रिपोर्ट करने के बाद इसको अच्छी तरह से पिंचिंग करेंगे ताकि बूसी हो जाए। तो रिपोर्ट का वीडियो भी मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो इस तरह आप एक से कई सारे पौधे बना सकते हैं। तो विंटर में ढेर सारे पौधे हो जाएंगे और ढेर सारे फ्लावर खिलेंगे। तो ये पौधे अगर नर्सरी से लेंगे पूरा तैयार पौधा तो 60 से 70 रुपये तक भी आते हैं। पर कटिंग से इस समय फ्री में काफ़ी सारे पौधे बना सकते हैं ताकि Winter Garden बहुत ही खूबसूरत हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर काम का हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। Bye bye friends, happy garden.